नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK Quiz में। तो दोस्तों आज से बिहार दरोगा प्री एग्जाम्स के लिए Rukmini Platform Book का टेस्ट सीरीज शुरू कर रहे हैं, जो कि वॉल्यूम वन है Rukmini Platform का। तो आज से यह टेस्ट सीरीज शुरू हो रहा है, तो आप सभी इस टेस्ट सीरीज को शुरू से अंत तक सॉल्व कीजिए, जिसमें कि कुल हंड्रेड क्वेश्चंस रहने वाले हैं। और लास्ट में देखिए कितने स्कोर आप सभी कर पा रहे हैं हंड्रेड क्वेश्चंस में। यह पूर्णतः दो हज़ार बीस के पैटर्न पर आधारित है, तो आप सभी इस टेस्ट सीरीज को जरूर सॉल्व कीजिए। यह डेली आपको आठ बजे रात में दिया जाएगा, तो आठ बजे रात में आप सभी मेरे साथ जुड़ के अपने एग्जाम्स का तैयारी कर सकते हैं और इस सेट को लगा सकते हैं, अपना कंफ्यूजन क्लियर कर सकते हैं। इसका PDF आपको Telegram पे मिल जाएंगे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट PDF है, वहां से इसका PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप सभी Telegram ग्रुप ज्वाइन हो जाइएगा, वहां से इसका PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप सभी को कंप्लीट PDF डाउनलोड करना है Rukmini Platform का, तो उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप सभी कंप्लीट PDF को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें कि कुल थर्टी फाइव सेट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस टेस्ट सीरीज को हम सभी। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए स्क्रीन पे। फर्स्ट क्वेश्चन के लिए राइट आंसर करेंगे आप सभी। नई शिक्षा नीति दो हज़ार बीस के तहत टेन प्लस के शिक्षा मॉडल के स्थान पर किस पाठ्यक्रम को लॉन्च किया गया है? करंट से क्वेश्चन है, आंसर करेंगे आप सभी। हर क्वेश्चन के लिए आपको फाइव सेकंड का टाइम दिया जाएगा, इसके अंतर्गत आप अपना आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में लगा सकते हैं अगर क्वेश्चन का आंसर पता हो तो। तो यह किस पाठ्यक्रम को लॉन्च किया गया है? Five plus three plus three plus four को लॉन्च किया गया। ऑप्शन में सी राइट आंसर करेंगे, नोट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जी सेवन देशों का सदस्य कौन सा देश नहीं है? तो इसका ऑप्शन में डी राइट आंसर हो जाएंगे। भारत जो है कि जी सेवन देशों का सदस्य नहीं है, जबकि अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, मुक्त सार्वजनिक परिवहन प्रदान करने वाला कौन सा देश दुनिया का पहला देश बन गया है? तो यह बन गया Luxembourg. Option number D right answer रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस हर वर्ष मनाया जाता है। बिल्कुल क्वेश्चन नंबर फोर के लिए राइट आंसर करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस हर वर्ष मनाया जाता है कितने तारीख को? तो यह हर वर्ष मनाया जाता है बाईस मई को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर एक question is the right answer. Next question देखिए, रोहतांग सुरंग का नाम पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखा गया है, जो दो स्थानों को जोड़ता है। करंट से क्वेश्चन है, कोशिश कीजिएगा राइट आंसर करने का। आप सभी फटाफट क्वेश्चन का आंसर करते जाएंगे आप सभी। तो इसका ऑप्शन नंबर ए राइट आंसर जाएंगे, लेह और मनाली को जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स, बैंकिंग क्षेत्र में सुधार के बाद अब सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की संख्या कितनी रह जाएगी?
तो अब मात्र में 12 रह जाएगी। ऑप्शन नंबर सी राइट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए राइट आंसर करेंगे। हाल ही में मारिया शारापोवा ने खेल से संन्यास की घोषणा की है, वे किस खेल से संबंधित हैं? तो ये संबंधित है टेनिस खेल से। मारिया शारापोवा किस खेल से संबंधित है? टेनिस खेल से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय सरकार ने हाल ही में प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर दिया है। तो केंद्र सरकार ने हाल ही में प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर सुषमा स्वराज भवन नाम दिया है। ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन के लिए राइट आंसर करेंगे। मेरा इंडिया अभियान के तहत कब तक मलेरिया अनुमूलन का लक्ष्य है? सभी साथी आठ बजे रात में जुड़ के इस सेट को लगा सकते हैं। डेली आपको ये सेट प्रोवाइड किया जाएगा जिसमें कि हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे। लास्ट में स्कोर जरूर बताएंगे आप सभी कि हंड्रेड क्वेश्चन में कितने एक्यूरेट सही कर रहे हैं और कितने एक्यूरेट गलती कर रहे हैं। और माइनस मार्किंग कर दीजिए आप सभी, क्योंकि एग्जाम्स में नेगेटिव मार्किंग है, कितना 0.2 का है, मतलब कि एक क्वेश्चन पे 0.2 अंक काटे जाएंगे। तो उसी प्रकार से आप सभी जितने क्वेश्चन को गलती कीजिएगा 0.2 अंक काट के अपना स्कोर नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो ये 2030 तक रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रधानमंत्री मोदी जी ने अपनी दूसरी कार्यकाल में पहली विदेश यात्रा किस देश का किया? तो यह क्या है? मालदीव देश का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रणजी के एक सत्र में सर्वाधिक विकेट लेने का रिकॉर्ड किसने बनाया? तो यह रिकॉर्ड बनाया है आशुतोष अमन ने बनाया है। किसने? आशुतोष अमन ने बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, काफी अच्छी सेट है जिसमें कि करंट अफेयर भी अच्छे तरीके से दिया हुआ है, काफी इंपॉर्टेंट सब करंट अफेयर भी इसमें शामिल किया गया है। किस राज्य में हाल ही में एफ आई आर आपके द्वारा योजना की शुरुआत हुई है? तो इसकी शुरुआत जो हुई है मध्य प्रदेश में हुई है। कहां पे? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में कोरोना महामारी से सुरक्षा हेतु आयुष कवच नाम ऐप लॉन्च किया है? कौन सा कवच? आयुष कवच नाम ऐप लॉन्च किया है कोरोना महामारी से सुरक्षा हेतु। तो यह किसने किया है? उत्तर प्रदेश सरकार ने किया है। नोट कर लेंगे, उत्तर प्रदेश सरकार ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मददगार हेल्पलाइन हाल ही में खबरों में थी। मददगार हेल्पलाइन किसके द्वारा चलाई जाती है? डॉट डॉट के स्थान पे आंसर भरना है कि किसके द्वारा चलाई जाती है।
आप सभी लाइक जरूर करते जाएंगे, आपका एक लाइक मोटिवेशन करवाता है, तो लाइक करने के लिए आप सभी नहीं भूलेंगे। और चैनल पे जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर लेंगे। जितना हम आप सभी के लिए मेहनत करते हैं, आपका फर्ज बनता है कि क्लास को लाइक कीजिए और इसे शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। बस यही एक आशा है आप सभी से, इसे शेयर कीजिए, आप सभी अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, स्टडी से रिलेटेड जो भी व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप हो उनमें शेयर कीजिए, जितना हो सके उतना शेयर कीजिए और दबा के लाइक कीजिए। लाइक करने में कोई भी कसर नहीं कीजिए। आप सभी आते हैं तो लाइक जरूर करके जाइए आप सभी। तो ये किसके द्वारा चलाया जाता है? केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के द्वारा। Option number C right answer रहेंगे, नोट कर लेंगे आप सभी। काफी अच्छी तैयारी है आप सभी का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य में देश का पहला स्मोक टावर स्थापित किया गया? जी बिल्कुल, किस राज्य देश में किया गया? दिल्ली में किया गया है। स्मोक टावर कहाँ स्थापित किया गया? दिल्ली में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के लिए राइट आंसर करेंगे आप सभी। हाल ही में काला पानी क्षेत्र का मुद्दा खबरों में था, यह मुद्दा भारत और किस देश के बीच का है? तो इसका ऑप्शन बी राइट आंसर जाएंगे, नेपाल और भारत देश के बीच का मुद्दा है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बिग बैंग सिद्धांत जिसे बिग बैंग थ्योरी भी कहते हैं, निम्नलिखित के उद्भव की व्याख्या करता है। आप सभी को पता होंगे कि बिग बैंग सिद्धांत जो है यह किसका व्याख्या करता है? ब्रह्मांड का करता है। ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित है बिग बैंग थ्योरी। यह किसने दिया था? जॉर्ज लेमत्तर ने दिया था, जो बेल्जियम के खगोल वैज्ञानिक थे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी सूर्य से न्यूनतम दूरी पर होती है। तो अगर न्यूनतम दूरी की बात कर रहा है तो ये जनवरी महीने में होती है। कितने तारीख को? तीन तारीख को होता है जनवरी महीने में। अगर वही दूरी की बात करें तो ये जुलाई में होता है, चार जुलाई को। चार जुलाई को अगर हम सभी न्यूनतम दूरी की बात करें, पृथ्वी और सूर्य के बीच न्यूनतम दूरी तीन जनवरी को होती है। इस समय पृथ्वी और सूर्य की औसतन दूरी जो होती है मात्र में 9.15 करोड़ मील दूरी होती है। अगर वही बात करें चार जुलाई के बारे में कि सूर्य और पृथ्वी के बीच अधिकतम दूरी जो होती है 9.45 करोड़ मील दूर होती है। नोट करेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन गणित से है, ये क्वेश्चन को बता नहीं रहे आप सभी को, कोशिश कीजिएगा आप सभी बनाने का, क्या कि गणित का क्वेश्चन बनाएंगे तो काफी टाइम लग जाएगा बनाने में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्टेरॉयड बेल्ट की उपस्थिति किन दो ग्रहों के बीच मध्य है, सॉरी मध्य है, मध्य या बीच है। तो ये एस्टेरॉयड जो देखा जाता है वह बृहस्पति और मंगल ग्रह के बीच में देखा जाता है, जिसे क्षुद्र ग्रह भी कहते हैं, उल्का पिंड कहते हैं इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सा देशांतर प्रधान याम्योत्तर के साथ मिलकर ग्लोब पर वृहत वृत्त का निर्माण करता है? तो यह करता है 180 डिग्री देशांतर प्रदान करता है। 180 डिग्री देशांतर प्रदान को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संचार उपग्रह में पृथ्वी के स्टेशन से सिग्नल ग्रहण करके विभिन्न दिशाओं में भेजने वाला यंत्र है।
तो इसे ट्रॉक्सपोंडर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भूपर्पटी पर द्रव्यमान प्रतिशत के रूप में कौन सा एक सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो भूपर्पटी पर द्रव्यमान प्रतिशत में सर्वाधिक मात्रा में क्या पाए जाते हैं? ऑक्सीजन पाए जाते हैं। ये कितने पाए जाते हैं? तो नोट कीजिएगा, ये छियालीस पॉइंट अस्सी परसेंट तक पाए जाते हैं भूपर्पटी में ऑक्सीजन। अगर वही दूसरे नंबर की बात करें तो दूसरे नंबर में जो पाए जाते हैं वह सिलिकॉन पाए जाते हैं, जो कि सत्ताईस पॉइंट बहत्तर प्रतिशत तक पाए जाते हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन घास का मैदान नहीं है? इनमें से कौन एक घास का मैदान नहीं है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए राइट आंसर हो जाएंगे, सिलवासा घास का मैदान नहीं है, जबकि स्टेपी, लानोज और डाउन्स ये सभी क्या है? घास का मैदान है। नोट कर लेंगे, ऑप्शन नंबर ए राइट आंसर हो जाएंगे। नहीं और हाँ पे फोकस कीजिएगा और सत्य और असत्य पे फोकस कीजिएगा, क्योंकि आप सभी को बार बार बताते हैं कि इसके कारण एग्जाम पेपर में क्वेश्चंस गलती हो जाता है, तो इस पे नोट कीजिएगा आप सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिण अटलांटिक महासागर की शीतल धारा है? तो इसका ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएंगे, वेगजुला धारा, ये अटलांटिक महासागर की शीतल जलधारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 26, कथन ए, भूमध्य रेखा के निकट के क्षेत्र में वर्ष भर वर्षा होती है। कारण, भूमध्य रेखा के निकट अधिकांश अपराह्नों में उच्च ताप और उच्च आर्द्रता के कारण संवहनीय वर्षा होती है। तो कौन सा कथन इनमें से सही है? चार ऑप्शन आपके नीचे दिए हुए हैं, तो देखिए नोट कीजिएगा आप सभी, इसका ऑप्शन में ए राइट आंसर हो जाएंगे कि ए और आर दोनों सही है, ए आर दोनों सही है, परंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं कर रहा है, क्योंकि भूमध्य रेखा क्षेत्र में संवहनीय वर्षा होती है, बिल्कुल सही है, पर भूमध्य रेखा क्षेत्र में संघनन कपासी मेघ बनते हैं जिससे घना घोर वर्षा होती है वहां पे। ऑप्शन बी राइट आंसर रहेंगे, नोट कर लेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 27 के लिए राइट आंसर करेंगे, निम्नलिखित में से कौन संसार की सबसे बड़ी पोतवाहक नहर है? तो इसका ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर हो जाएंगे, सुएज नहर संसार की सबसे बड़ी पोतवाहक नहर है। यह बनकर तैयार कब हुआ था? अठारह सौ उनहत्तर में बनकर तैयार हुआ, जबकि इसे अठारह सौ बहत्तर में अठारह सौ बहत्तर में चालू किया गया था और यह जोड़ता है भूमध्य सागर को लाल सागर से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संपूर्ण विश्व के क्षेत्रफल में भारत की भागीदारी लगभग है, जी बिल्कुल कितना है? इसका ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएंगे दो पॉइंट चालीस प्रतिशत। कभी कभी दो पॉइंट बयालीस प्रतिशत भी रहता है, तो यहाँ बयालीस नहीं दिए हुए तो चालीस ही हो जाएंगे। अगर वही बात करें कि जनसंख्या की आबादी के बारे में कि संपूर्ण विश्व में भारत की भागीदारी कितना है, सत्रह पॉइंट पाँच प्रतिशत है दो हजार ग्यारह की जनगणना के अनुसार। जनसंख्या में दूसरे स्थान पर है भारत, जबकि पहले स्थान पर चीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी नदी तीन बार दो धाराओं में विभक्त हो जाती है, कुछ मील आगे जाकर पुनः मिल जाती है और इस प्रकार श्रीरंगपट्टनम, शिव समुद्र, श्रीरंगम के द्वीपों का निर्माण करती है। श्रीरंगपट्टनम कर दीजिएगा इस जगह। तो वह कौन सी नदी है? कावेरी नदी है। ऑप्शन नंबर ए राइट आंसर हो जाएंगे। श्रीरंगपट्टनम, शिव समुद्र और श्रीरंगम ये कहाँ पे है? कर्नाटक में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस प्रकार की मिट्टी अधिकतम पानी संयोज रखती है? संयोज मतलब कि जमा करके रखती है, चिकनी मिट्टी रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लहसुन में विशिष्ट गंध का कारण है, तो इसका कारण क्या है? सल्फर यौगिक है। ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 22 के लिए राइट आंसर करेंगे, स्टॉक फार्मिंग है, तो ये एक क्या है? पशुओं का परिजनन है। Option number B question is the right answer. Next question देखिए, एक हेक्टेयर बराबर कितना एकड़ होता है? जी बिल्कुल सभी फ्रेंड आंसर करेंगे, एक हेक्टेयर बराबर कितना एकड़ होता है? तो इसका option number A right answer जाएंगे, दो पॉइंट सैंतालीस एकड़ होता है। कितना? दो पॉइंट सैंतालीस एकड़ बराबर एक हेक्टेयर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व पर्यावरण दिवस किस तारीख को मनाया जाता है, वह दिन कौन सा है? तो ये पांच जून को हर एक वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रकाश संश्लेषण द्वारा ऊर्जा कितना प्रतिशत भाग रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है? तो यह होता है एक से दो प्रतिशत तक। Option number A right answer रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 26 के लिए राइट आंसर करेंगे आप सभी। मोटर वाहनों से निकलने वाली निम्नलिखित में से एक मुख्य प्रदूषण गैसें, तो आप सभी को पता होंगे कि मोटर वाहनों से कौन सी गैस निकलती है? सीओ कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है। Option number B right answer हो जाएंगे। CO2 को कार्बन डाइऑक्साइड गैस कहते हैं, मार्च को मीथेन गैस भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नीचे दिए गए पौधे और उनके खाद्य भाग हैं, युग में से कौन सा युग सही सुमेलित नहीं है? नहीं और हाँ, सत्य और असत्य पे फोकस कीजिएगा, इसके कारण एग्जाम पेपर में क्वेश्चंस गलती हो जाता है, तो इस पे नोट कीजिएगा आप सभी। और सभी लाइक जरूर करते जाइएगा, आपका एक लाइक मोटिवेशन करवाता है, तो लाइक करने के लिए आप सभी नहीं भूलिएगा। और जो भी चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आने वाला क्लास का नोटिफिकेशन आप सभी को प्राप्त हो सके। और इसका PDF आपको Telegram पे मिल जाएंगे, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो PDF को डाउनलोड करके आप सभी इसका रिवाइज कीजिए। Telegram का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप सभी Telegram ग्रुप ज्वाइन हो जाइएगा, वहां से इसका PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए ऑप्शन क्या दिए हुए, अदरक परिकंद है, प्याज मासलपूर्ण है, बिल्कुल सही है, आलू मूल है, बिल्कुल ये गलत है क्योंकि आलू कंद का भाग है। Option number C right answer जाएंगे, नारियल भ्रूणपोष है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, किस पदार्थ के ऑक्सीकरण से सर्वाधिक ऊर्जा होती है, प्राप्त होती है? तो ये होती है वसा से। किससे सर्वाधिक ऑक्सीकरण ऊर्जा प्राप्त होती है? वसा से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन के लिए राइट आंसर करेंगे। हीमोग्लोबिन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन देखिए क्या दिए हुए हैं कि ये रक्त में ऑक्सीजन का संचार करता है, बिल्कुल सही है। कथन दो, ये लोह युक्त यौगिक है, ये भी सही है। कथन तीन, ये कुछ रोगों के प्रति प्रतिरक्षा प्रदान करता है। कथन तीन बिल्कुल गलत है क्योंकि हेमोग्लोबिन कुछ रोगों की प्रतिरक्षा नहीं करता है। कथन चार देखिए दिए हुए, ये रक्त को लाल रंग प्रदान करता है, ये भी कथन सही है। यानी कथन एक, कथन दो और कथन चार सही है, बल्कि कथन तीन क्या है, गलत है। यानी इसका option number D right answer हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? डेसिबल ध्वनि की प्रबलता की इकाई है, बिल्कुल सही है। अश्व शक्ति शक्ति की इकाई है, बिल्कुल सही है। समुद्री मील नो संचालन में दूरी की इकाई है, ये भी सही है, जबकि सेल्सियस उष्मा की इकाई नहीं है। Option number D right answer रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा बल यक्षकारी बल है? तो ये घर्षण बल क्या है? यक्षकारी बल है, जो सदैव वस्तु के विपरीत दिशा में चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कथन ए, तांबे के एक टुकड़े को तथा कांच के एक टुकड़े को एक ही तापमान पर गर्म किया गया, उसके बाद स्पर्श करने पर तांबे का टुकड़ा कांच के टुकड़े की अपेक्षा अधिक गर्म लगता है। कारण, तांबे का घनत्व कांच के घनत्व से अधिक होता है। कौन सा कथन इसमें सही होगा? तो देखिए इसका ऑप्शन बी राइट आंसर जाएंगे। ए आर दोनों सही है, परंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण क्या कर रहा है, नहीं कर रहा है। यानी इसका ऑप्शन बी राइट आंसर जाएंगे, ऑप्शन बी राइट आंसर रहेंगे, नोट कर लेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कणों के द्वारा हीट ट्रांसफर की क्रिया को कहते हैं, तो इसे कंडक्शन कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन जल को जीवाणु मुक्त करने हेतु प्रयुक्त होता है? तो जीवाणु मुक्त करने के लिए प्रयुक्त जो होता है उपयुक्त सभी हो जाएंगे, ओजोन, क्लोरीन डाइऑक्साइड, क्लोरेमीन होता है। ऑप्शन में डी राइट आंसर रहेंगे, नोट कर लेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऑक्टेन की संख्या द्वारा किसकी गुणवत्ता मापी जाती है? तो ये पेट्रोल की गुणवत्ता मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सोडियम वाष्प लैंप सड़क प्रकाश के लिए प्रयुक्त होते हैं क्योंकि, तो इसका ऑप्शन बी राइट आंसर जाएंगे, इसका प्रकाश एक वर्णीय है और पानी के बूंदों से गुजरने पर विविक्त नहीं होता है, इसीलिए सोडियम वाष्पन लैंप का प्रयोग करते हैं सड़क के प्रकाश के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित द्रवों में से कौन ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक है?
तो इसका ऑप्शन में ए राइट आंसर हो जाएंगे, पारा द्रवों में सबसे उष्मा का अच्छा चालक है, पारा द्रव प्रकार में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पानी की अस्थायी कठोरता के लिए निम्न में से कौन उत्तरदायित्व है? तो इसका ऑप्शन में ए राइट आंसर हो जाएंगे, कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड एवं सल्फेट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शराब पीकर वाहन चालक के शोषण परीक्षण में यातायात पुलिस क्या इस्तेमाल करती है? तो ये इस्तेमाल करती है पोटासियम डाइक्रोमेट सल्फ्यूरिक अम्ल एसिड का इस्तेमाल करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गैस वेल्डिंग में सामान्यतः प्रयुक्त ईंधन गैसें। तो गैस वेल्डिंग में कौन सी ईंधन का प्रयोग करते हैं? तो ये एसिटिलीन गैस ईंधन का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाइड्रोक्सिन समूह वाला ऑर्गेनिक अम्ल है। तो ये बेंजोइक अम्ल हाइड्रोक्सिन समूह वाला ऑर्गेनिक अम्ल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 52 के लिए राइट आंसर करेंगे, दूध को निम्न विधि से एक रूप किया जाता है जिसे हम होमोजीनाइज भी कहते हैं। तो ये किया जाता है, ऑप्शन सी राइट आंसर रहेंगे, इसके वसा कणों को सेंट्राफ्यूज की सहायता से सूक्ष्म आकार में बदला जाता है। सी राइट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरे फल को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कैल्शियम कार्बाइड का प्रयोग किया जाता है क्योंकि इसमें उत्पन्न होता है, उत्पन्न करता है, सॉरी उत्पन्न करता है कर लीजिएगा। आप सभी को बताऊंगे कि हरे फल को कृत्रिम ढंग से पकाने के लिए एसिटिलीन गैस का प्रयोग करते हैं। तो यह क्या उत्पन्न करता है? एसिटिलीन गैस का उत्पन्न करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 54, सूची एक सूची दो को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची एक सूची दो, हड़प्पा संस्कृति बस्ती नदी जिस पर अवस्थित है। देखिए हड़प्पा कहाँ पर अवस्थित है? तो ये रावी नदी के तट पर है। कालीबंगा घग्गर नदी के तट पर, लोथल भोगवा नदी के तट पर, रोपड़ सतलज नदी के तट पर। यानी इसका option number A right answer हो जाएंगे, तीन दो एक चार हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महात्मा बुद्ध के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? उनका जन्म कपिल वस्तु में हुआ था, बिल्कुल सही है। उन्होंने बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति की, यह भी सही है। उन्होंने वैदिक धर्म को स्वीकार किया, यह भी सही है। उन्होंने आर्य सत्य का प्रचार किया था, यह भी सही है। यानी इसका option number D right answer हो जाएंगे। महात्मा बुद्ध ने चार आर्य सत्य का प्रचार किया था। इनमें क्या क्या थे? दुख थे, दुख समुदाय, दुख निवारण जिसे निरोध कहते हैं, दुख निरोधक मार्ग जिसे हम अष्टांगिक मार्ग कहते हैं। तो ये चार आर्य सत्य में थे महात्मा जी के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रज्जुक थे, तो ये एक मौर्य शासन में अधिकारी थे जो कि अशोक के शासनकाल में चलता था। सॉरी, ऑप्शन में भी राइट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अद्वैत दर्शन के संस्थापक हैं। तो इसकी स्थापना किसने की थी? शंकराचार्य ने की थी। Question is the right answer option number A. Next question देखिए, महाबलीपुरम के रथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो यह करवाया था नरसिंह वर्मन प्रथम ने करवाया था। नरसिंह वर्मन प्रथम के द्वारा महाबलीपुरम के रथ मंदिर का निर्माण करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में साइबर सेफ व्यूमन पहल निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? तो यह शुरू की गई है महाराष्ट्र राज्य द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस चालुक्य शासक ने थानेश्वर एवं कन्नौज के महान शासक हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर परास्त किया और दक्षिण में बढ़ने से रोका था? तो यह किसने किया था? पुलकेशन द्वितीय ने किया था। हर्षवर्धन को पराजित कहां पे? नर्मदा नदी के तट पर। पुलकेशन द्वितीय चालुक्य वंश के महान शासक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महमूद गजनवी भारत में अंतिम सत्रहवां आक्रमण किसके विरुद्ध किया था? वही महमूद गजनवी है जिसने लगातार भारत में सत्रह बार आक्रमण किया था। दस सौ एक से लेके दस सौ एक से लेके लगातार दस सौ सत्ताईस तक, दस सौ सत्ताईस तक इसने आक्रमण किया था। तो सत्रहवां आक्रमण था जाटों के विरुद्ध में, जो कि इसने दस सौ सत्ताईस में किया था। पहला आक्रमण जो किया था वह दस सौ एक में किया था, जो कि हिंदू शाही वंश जयपाल के विरुद्ध में किया था। फिर इसका पच्चीसवां आक्रमण जो था वे महान आक्रमण था, जो कि सोमनाथ के मंदिर पर किया था दस सौ पच्चीस में, और इससे धन दौलत लूट के जा रहे थे। उसके बाद जाटों ने आक्रमण कर क्या किया, इससे कुछ धन दौलत छीन लिया था, जिसके विरुद्ध में इसने दस सौ सत्ताईस में क्या किया, आक्रमण कर दिया था। तो ये इसका लास्ट सत्रहवां आक्रमण था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस सुल्तान ने कुतुब मीनार की पांचवी मंजिल का निर्माण करवाया? देखिए कुतुब मीनार की नींव किसने रखी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने रखी, जबकि पूरा किसने करवाया था इसे? इल्तुतमिश ने करवाया था। पर पांचवी मंजिल का निर्माण किसने करवाया? सिकंदर लोधी ने करवाया था। और मुरम्मत किसने करवाया था? एक बार कुतुब मीनार पर ढकना गिर गया था, जिसके कारण से कुछ भाग टूट गया था, तो इसका मुरम्मत करवाया था फिरोज शाह तुगलक ने। तो यानी चारों का योगदान है कुतुब मीनार में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? पानीपत का युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस बिल्कुल सही है, खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस बिल्कुल सही है, घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस बिल्कुल सही है, चंदेरी का युद्ध पंद्रह सौ तीस ये गलत है, क्योंकि चंदेरी का युद्ध जो हुआ था वह पंद्रह सौ अट्ठाईस में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंग्रेजों का फोर्ट विलियम कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है कोलकाता में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी?
तो इसकी स्थापना की थी गोपाल कृष्ण गोखले ने। स्थापना कब हुआ था? 1905 में इसकी स्थापना हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन क्रांतिकारी पत्र वंदे मातरम के संपादक थे? तो इसका ऑप्शन में ए राइट आंसर जाएंगे श्याम कृष्ण वर्मा क्रांतिकारी पत्र वंदे मातरम के संपादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सड़सठ, ये मैथ्स क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहे हैं, सारथी ने एक बैंक में इकतीस सौ पच्चीस रुपया जमा किया, जिस पर बैंक द्वारा आठ प्रतिशत साधारण ब्याज वार्षिक देय था। यदि सारथी ने धन पांच साल के लिए बैंक में रखा तो वह कितना ब्याज अर्जित करेगा? मतलब कि ब्याज निकालना है इसका। तो अगर सवाल को बनाते हैं तो बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा, तो क्वेश्चन को देख के आप बनाने का कोशिश कीजिए। देखिए इसका option number B right answer जाएंगे। अगर बात करें साधारण ब्याज की, तो ब्याज बराबर क्या होता है? मूलधन गुना समय गुना दर होता है। मूलधन गुना समय गुना दर होता है बटा एक सौ। तो मूलधन कितना है मेरे पास? इकतीस सौ पच्चीस है, गुना आठ परसेंट और गुना पांच वर्ष बटा हंड्रेड से इसे डिवाइड कीजिएगा तो आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद 1946 में कौन भारत आया था? तो 1946 में कैबिनेट मिशन भारत आया था, जिसके तहत संविधान सभा का गठन हुआ था। अगर बात करें क्रिप्स मशीन की तो ये आया था 1942 में। अगर वही बात करें वेवल योजना की तो ये 1945 में आया। और साइमन कमीशन 1927 में भेजा गया था, पर 1928 में यह भारत आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केंद्र में द्वैत शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया? तो जब भी केंद्र में द्वैत शासन की बात करें तो यह स्थापित किया गया था भारतीय सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है यहां पर वांशानुगत शासन नहीं है, इसी कारण से भारत एक गणतंत्र है। Option number C right answer रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? तो इसका option number D right answer जाएंगे, अनुच्छेद 24 बच्चों के शोषण से संबंधित है। मौलिक अधिकार का बात आया है तो ये लिया गया है यूएसए देश से, ये संविधान के भाग तीन में है और ये है कहाँ पे? अनुच्छेद 12 से लेके 35 में है। 12 से 35 तक मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है। अनुच्छेद 24 क्या बताता है कि 14 वर्ष से कम उम्र के बालिकों को खतरनाक कार्य में नहीं लगाना, खतरनाक कार्य नहीं करवाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नांकित में से किस प्रकार के प्राधिकार भारत के राष्ट्रपति को प्राप्त हैं?
देखिए इसका ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर हो जाएंगे, दो और चार हो जाएंगे, औपचारिक और विधिक और संवैधानिक और नामपत्र। Option number D right answer रहेंगे, नोट करेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जो कि गणित से है। ये क्वेश्चन नहीं बता रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। क्वेश्चन देख लीजिए, बनाने का कोशिश कीजिएगा आप सभी क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं। इसका ऑप्शन नंबर ए राइट आंसर हो जाएंगे, साठ हजार खर्च करती है, नोट कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विधान परिषद किसी साधारण विधेयक को निम्नलिखित में से किस अवधि तक रोक सकती है? तो ये रोक सकती है चार माह तक। ऑप्शन बी राइट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जिस समिति ने लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण और पंचायत राज्य की सिफारिश की उसके सभापति कौन थे? तो इसके सभापति कौन थे? बलवंत राय मेहता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूची एक सूची दो को सम्मिलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए या चुनिए। सूची एक सूची दो, अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद छत्तीस, अनुच्छेद चौहत्तर, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। संशोधन प्रक्रिया, मंत्रिपरिषद, समानता का अधिकार, नीति निर्देशक तत्व। तो हो सकता है आपसे को बताए होंगे कि नीति निर्देशक तत्व जो है वह अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक है। वहीं पर अनुच्छेद चौदह जो है यह समानता का अधिकार है, अनुच्छेद चौहत्तर मंत्रिपरिषद है और अनुच्छेद अड़सठ में क्या है, तीन सौ अड़सठ में संशोधन की प्रक्रिया है। यानी इसका ऑप्शन में डी राइट आंसर हो जाएंगे, तीन चार दो एक हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं जिनमें से एक कथन ए कहा गया है और दूसरा आर कहा गया है। कथन ए, संसद और राज्य विधानमंडलों में महिलाओं के लिए तैंतीस प्रतिशत सीटों की आरक्षण के लिए संविधान संशोधन आवश्यकता नहीं है। कारण, चुनाव लड़ने वाले राजनीतिक दल बिना किसी संशोधन के जितनी सीट पर वह चुनाव लड़ रहे हैं उनके तैंतीस प्रतिशत को महिलाओं के लिए नियत कर सकते हैं। इनमें से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए इसका ऑप्शन में डी राइट आंसर देंगे, ए गलत है परंतु आर सही है, क्योंकि संसद और राज्य विधान मंडल में महिलाओं के लिए तैंतीस प्रतिशत सीटों के आरक्षण के लिए संविधान संशोधन करना आवश्यक होता है। यहाँ क्या लिखा है, नहीं है, तो ये क्या है, कथन गलत है। कारण क्या दिया हुआ था, चुनाव लड़ने वाले राजनीतिक दल बिना किसी संविधान संशोधन जितनी सीटों पर वे चुनाव लड़ रहे हैं उसके तैंतीस प्रतिशत को महिलाओं के लिए नियत कर सकते हैं, ये बिल्कुल सही है। इसका ऑप्शन में डी राइट आंसर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में नियोजित अर्थव्यवस्था आधारित है, तो ये आधारित है समाजवादी व्यवस्था पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पिछड़े देशों के लिए रोलिंग प्लान का सुझाव किसके द्वारा दिया गया?
तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएंगे, जी मिर्डल के द्वारा दिया गया है। रोलिंग प्लान जो कि प्रारंभ किया गया था ये 1978 में प्रारंभ किया गया था, पर कांग्रेस सरकार ने 1980 में इसे बंद कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले का प्रतिशत है तेंदुलकर समिति के अनुसार, तो ये कितना है? लगभग 21.9% तक गरीबी रेखा से नीचे रहने वाला भारत में जनसंख्या है, ये तेंदुलकर समिति के अनुसार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में कोलकाता बंदरगाह का नाम किनके नाम पर रखने की घोषणा प्रधानमंत्री मोदी ने की है? तो ये की है श्याम प्रसाद मुखर्जी के नाम पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से विचार कीजिए। जनता के पास मुद्रा, बैंकों के पास मांग जमा जिसे हम डिमांड डिपॉजिट कहते हैं, बैंकों के पास समय जमा टाइम डिपॉजिट। तो इसका ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर जाएंगे, एक दो तीन हो जाएंगे। जनता के पास मुद्रा, बैंकों के पास मांग जमा और बैंकों के पास समय जमा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रुपये की परिविनयता का तात्पर्य है। तो इसका ऑप्शन सी राइट आंसर जाएंगे, रुपये को अन्य प्रमुख मुद्राओं में अन्य प्रमुख मुद्राओं को रुपये में मुक्त रूप से परिवर्तन करके देने की अनुमति। Option number C question is the right answer. Next question देखिए, ब्रेक इवेन बिंदु क्या है? तो इसका ऑप्शन सी राइट आंसर देंगे, वह स्थित बिंदु फर्म को ना लाभ ना हानि है, इसे हम क्या कहते हैं? ब्रेक इवेन बिंदु कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित खेलों में से प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या किस खेल में सर्वाधिक होती है? प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ी की संख्या सबसे अधिक किसमें होती है? रग्बी फुटबॉल में एक पक्ष में पंद्रह खिलाड़ी होती है। फुटबॉल में खिलाड़ी की संख्या कितनी होती है? ग्यारह होती है, ग्यारह ग्यारह का टीम रहता है। वहीं हॉकी में भी ग्यारह ग्यारह का टीम रहता है, क्रिकेट में भी ग्यारह ग्यारह का टीम रहता है, खो खो में नौ खिलाड़ी होती है, जबकि रग्बी फुटबॉल में एक साइड में पंद्रह खिलाड़ी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बैंकिंग वातावरण में प्रयोग होने वाला टर्म एनपीए का पूरा नाम क्या है?
तो इसका ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएंगे, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हैं। Option C question is the right answer, note कर लेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सतासी जो है ये गणित से है, नोट कर लीजिएगा आप सभी, कोशिश कीजिएगा बनाने का। इसका देखिए option number C right answer हो जाएंगे, टू पॉइंट जीरो हो जाएंगे, नोट कर लीजिएगा आप सभी और कोशिश कीजिएगा बनाने का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक सी वी रमन के रमन इफेक्ट खोज के दिन को वैज्ञानिक दिवस के रूप में मनाया जाता है, ये निम्न में से किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है हर एक वर्ष 28 फरवरी को। ऑप्शन बी राइट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महात्मा गांधी ने अपनी आत्मकथा मूलतः किस भाषा में लिखी थी? तो महात्मा गांधी ने अपनी आत्मकथा मूलतः गुजराती भाषा में लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रतिष्ठित टायलर पुरस्कार किस क्षेत्र में विशिष्ट योगदान हेतु प्रदान किया जाता है? तो यह क्या जाता है पर्यावरण सुरक्षा के लिए। ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खेलो इंडिया यूथ गेम्स के तीसरे संस्करण में कौन से राज्य ने प्रथम स्थान प्राप्त किया? तो यह किसने प्राप्त किया है? महाराष्ट्र राज्य ने प्राप्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल बनाया जा रहा है? राज्य केंद्र शासित प्रदेश का बात कर रहा है तो ये जम्मू कश्मीर में बनाया जा रहा है। ऑप्शन बी राइट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व प्रसिद्ध मयूर सिंहासन मुगलों के किस भवन में रखा गया था? तो यह रखा गया था दिल्ली के लाल किले का दीवाने ए आम में रखा गया था। Option number D right answer जाएंगे। मयूर सिंहासन को बनाया गया था किसके द्वारा? बेबादल खां के द्वारा बनवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बीस रुपये के नोट पर निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय उद्यान की छवि है? तो इसका ऑप्शन में ए राइट आंसर जाएंगे, माउंट हेरियट पार्क का छवि है बीस रुपये की नोट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तारापुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र की स्थापना किस देश के सहायता से की गई? तो यह की गई संयुक्त राज्य अमेरिका की सहायता से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो कि गणित से है, तो ये क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, दूध की कीमत 20% बढ़ गई, व्यय को उतना ही रखने के लिए वर्तमान उपभोग में कितनी कमी करनी होगी, मतलब कि परसेंट इसको कमी करनी होगी। तो यहाँ आपको 20% बढ़ोतरी की बात कर रहे हैं, सिर्फ 20% की बात कर रहे हैं, सिर्फ 20 को ऊपर रखिए और जितना बढ़ा रहा है, मतलब कि 20% परसेंट में बढ़ा रहा है तो क्या हो जाएगा, 120 हो जाएगा, मतलब कि 120 हो जाएगा यहाँ पे, और गुना 100 कर दीजिएगा तो आंसर आ जाएगा आपका।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस वैश्विक कंपनी का विथिक डिजिटल डिजिटल साक्षरता कार्यक्रम है? तो यह फेसबुक का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विशेष आहरण अधिकार एसडीआर किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सन 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले में महिला संरक्षता दर सबसे अधिक है? तो यह है रोहतास जिले में। रोहतास जिले में महिलाओं की संरक्षता दर सबसे अधिक था, जबकि पुरुष का पटना में सबसे अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बिहारी पंचायत राज अधिनियम 2006 के अंतर्गत त्रिस्तरीय पंचायतों के स्थान पर पदों में सभी सीटों में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की गई है? तो आप सबको पता ही होंगे कि कितने प्रतिशत आरक्षण दिया जाता है महिलाओं को, 50%, 50% आरक्षण दिया जाता है। नोट कीजिएगा, option number B right answer हो जाएंगे। तो चलो दोस्तों, आज का ये टेस्ट सीरीज कंप्लीट हुआ। आज का ये टेस्ट सीरीज आप सभी को कैसा लगा प्लीज नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज का ये टेस्ट सीरीज अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। स्टडी से रिलेटेड जो व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप है उनमें जरूर शेयर कीजिएगा। और चैनल से नहीं जुड़े हैं तो नीचे का सब्सक्राइब बटन दिया, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाला क्लास का नोटिफिकेशन मिल सके आप सभी को। तो चलिए मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम।